तो क्या आपकी स्किन एक्ने वगैरह से भरी रहती है, आपकी स्किन पे काफ़ी ज़्यादा एक्ने होते रहते हैं, तो आपको मेनली डॉक्टर रिकमेंड कर देते हैं काफ़ी बार clindamycin gel, ठीक है, clindamycin phosphate gel, ठीक है, इस पर मेंशन रहता है। तो ये काफ़ी सारी कंपनी के आते हैं, आपको कोई भी रिकमेंड कर सकते हैं। तो ये कहाँ पे कैसे वर्क करते हैं आज की वीडियो में यही बताने वाला हूँ। कितने भी ज़्यादा आपके एक्ने हो रहे हैं, क्या इससे सही हो जाएंगे या आपको यूज़ कैसे करना चाहिए, आपको क्या ध्यान रखना चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर दो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो आपको काफ़ी सारे clindamycin के जेल देखने को मिल जाते हैं। वन परसेंटेज में ये मेनली दिया जाता है, ठीक है, टॉपिकल वगैरह जो भी आप अप्लाई करने के लिए लेते हो। तो अब इसमें जैसे कि वन परसेंट में clindamycin रहता है, जैसे कि clindac a gel आपको देखने को मिल जाता है, तो इसमें भी वन परसेंट में डाला गया। तो ये जेल फॉर्म में है, कभी कभी क्रीम भी आप ले सकते हो, इसकी क्रीम फॉर्म भी आती होगी, ठीक है। तो मैं इसका वर्क बता देता हूँ। तो इसका वर्क है, ये एंटीबायोटिक का काम करता है। जैसे कि डॉक्टर कुछ मेडिसिन आपको देते हैं जो कि ओरल रहती है, ठीक है, एंटीबायोटिक जो कि आपके एक्ने के लिए दी जाती है, बट ये एक टॉपिकल है जो कि आपके माइल्ड टू मॉडरेट एक्ने हो रहे हैं उसमें दी जाती है। अगर काफ़ी ज़्यादा सीवियर एक्ने हो रहे होते हैं तब आपको जैसे कि ओरल मेडिसिन भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर देते हैं। तब आपको ये वर्क कैसे करती है, जैसे कि आपको मैंने बताया ये एंटीबायोटिक का काम करेगी। एंटीबायोटिक का मीन रहता है जो भी आपके एक्ने कोजिंग बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के कारण जो भी एक्ने वगैरह आपके हो रहे हैं, जो भी फेस पे बैक्टीरियल एक्ने आपके हो रहे हैं, उनमें ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर जाता है। जैसे कि स्किन पे आपके पिंपल्स, एक्ने कुछ भी निकल रहे हैं, ठीक है, उसमें ये अच्छे से वर्क कर जाता है। तो इसको आपको मेनली अप्लाई करना होता है, जैसे आपको डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, वो भी मैं आपको बता दूंगा कैसे अप्लाई करते हैं। तो एक्ने पिंपल्स पे आपको नाइट में इसको अप्लाई करके छोड़ना होता है, सोना होता है, then आपके एक्ने वगैरह धीरे धीरे वो जाने लग जाते हैं। तो ये जेल जैसे कि आपके कहीं भी एक्ने हो रहे हैं, फेस पे हो रहे हैं, ठीक है, चेस्ट पे हो रहे हैं या बैक पे हो रहे हैं, तो वहाँ पे आपको यूज़ करने के लिए बोल देते हैं, यूज़ कर सकते हो। हैंड पे हो रहे हैं तो वहाँ भी यूज़ करने के लिए दे सकते हैं, बिकॉज ये एंटीबायोटिक का काम करता है। एंटीबायोटिक का मीन्स है वही मैंने आपको बताया, बैक्टीरिया के कारण जो भी एक्ने हो रहे हैं उसमें ये अच्छे से वर्क कर जाता है। अब आपको इसको यूज़ कैसे करना चाहिए और Side Effects मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको कभी भी इसको ज़रूरत से ज़्यादा अप्लाई नहीं करना है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा आपको यूज़ करना होता है। जहाँ भी आपके acne black heads white heads हो रहे हैं वही यूज़ करना होता है। इसलिए अगर आप ज़्यादा अप्लाई करोगे तो आपकी स्किन ड्राई हो सकती है, इचिंग रेडनेस भी आपको देखने को मिल सकती है, और लिप्स वगैरह क्रैक होंगे तो आप लिप बाम यूज़ करते रहना अपने लिप्स पे। और अगर आपको जैसे कि मान लो बर्निंग सेंसेशन हो रही है तो आप इसको गैप दे सकते हो। ऐसा नहीं कि आपके इचिंग रेडनेस हो रही है आप इसको यूज़ करो या ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ कर लेते हो तो भी इचिंग हो सकती है। तो आपको क्या करना है, इसको गैप दे देना है, देन आपको कम क्वांटिटी में यूज़ करना स्टार्ट करना है, या आप इसको गैप में भी यूज़ कर सकते हो। वैसे इसको रेगुलर यूज़ करने से ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, तो इसलिए आपको नाइट में इसको रेगुलर यूज़ करना होता है। Side Effects हो रहे हैं, लिप बाम यूज़ करते रहना, लिप्स वगैरह क्रैक हो रहे हैं। सेकंड, अगर आपको इचिंग या रेडनेस यहाँ पे या कहीं भी देखने को मिल गई है तो आप क्या है कि इसको गैप दे देना, देन आप वहाँ पे कोकोनट ऑयल अप्लाई कर सकते हो एक दिन के लिए, तो उसी में वो सही हो जाएगी। देन आप इसको लगाना अगेन से स्टार्ट कर सकते हो बिल्कुल कम क्वांटिटी में।
अब आपको इसको लगाना कब और कैसे लगाना है, तो इसको आपको जैसे कि कभी-कभी वन या टू टाइम भी बोल देते हैं डॉक्टर लगाने को, मॉर्निंग और नाइट में भी, जैसे इवनिंग या नाइट में, तो वो डिपेंड करता है जिसको आप दिखाने जा रहे हो या खुद से भी यूज़ कर रहे हो। तो खुद से यूज़ कर रहे हो तो नाइट में आपको यूज़ करना है, ओनली नाइट में आप इसको लगाकर सो सकते हो। फेस वॉश करने के बाद आप इसको लगा लेना, ठीक है। नॉर्मली इस वजह से आपको यूज़ करना होता है। अब फेस वॉश करने के बाद कैसे लगाना है, जैसे कि आपने अच्छे से फेस को वॉश कर लिया सोने से पहले, जो भी डर्ट वगैरह धूल मिट्टी है वो सारी निकल जानी चाहिए आपको फेस वॉश करने के बाद। देन आपको ये जेल लेना है, जेल लेकर आपको बिल्कुल पी साइज अमाउंट में या थोड़ा थोड़ा अपने एक्ने वगैरह पे अप्लाई करना है। तो जैसे कि मेरे पास में ये जेल पड़ा है, आपको मैं दिखा दूँ, इसमें clindamycin के साथ में निकोटिनामाइड भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो clindamycin मेंशन किया गया है, तो इस वजह से clindamycin है इसमें, ये रहा। तो अब मैं इसको अप्लाई करके दिखाऊँ आपको, तो जो भी आपके एक्ने वगैरह हो रहे हैं बिल्कुल पी साइज अमाउंट में आपको इसको थोड़ा थोड़ा लेना होता है, मतलब पी साइज ये देख सकते हो इतना लिया। अब जैसे मान लो यहाँ पे मेरे कंप्लीट एक्ने हो रहे हैं तो यहाँ पे इसको मैंने कंप्लीटली लगा देना है, यहाँ हो रहे हैं यहाँ पे इसी को कंप्लीट लगा देना है। बस इस वे से आपको रेगुलर यूज़ करना है और आपके एक्ने जाने लग जाएंगे। आपके हैंड वगैरह क्लीन होने चाहिए, ठीक है, जब भी आप यूज़ कर रहे हो, और फेस वॉश करके आपको यूज़ करना है इसको। देन मॉर्निंग में आप फेस वॉश कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इस वे से आपको इसको रेगुलर यूज़ करना है। अब जैसे कि इसको यूज़ करने के बाद स्किन भी थोड़ी सेंसिटिव होने लग जाती है, हो जाती है, तो आपको क्या एक सनस्क्रीन जरूर यूज़ करनी है अपनी स्किन टाइप के हिसाब से। ऑयली स्किन रहती है तो जेल बेस्ड सनस्क्रीन आप यूज़ कर सकते हो। काफ़ी सारी ऑयली स्किन सनस्क्रीन पे वीडियो कर रखी है मैंने, तो उनमें से आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। सस्ती यूज़ करनी है उस पर भी वीडियो आ रखी है, आपका बजट हाई नहीं जाता तो आप सस्ती भी यूज़ कर सकते हो। बट फालतू की सनस्क्रीन में मत जाना जो आपकी स्किन के पोर्स क्लोज कर देंगी, फिर से आपके एक्ने होने लग जाएंगे फेस पे। तो इसलिए ऐसी सनस्क्रीन आप यूज़ करोगे तो फिर ऐसे जेल यूज़ करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। फिर आप बोलोगे कि भैया रिजल्ट्स ही नहीं मिलते मेरे को और रिजल्ट्स मिले ही नहीं। तो इसलिए इन बातों का ध्यान रखना है आपको। तो आपको रिजल्ट्स देखने में कितना टाइम लग जाएगा, वन मंथ मान के चलो आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। वन मंथ का आपको पेशेंस रखना है, आपकी स्किन धीरे धीरे क्लियर होने लग जाएगी। आपको हो सकता है ये टू मंथ या two and half month three month तक जेल यूज़ करना पड़े या यूज़ करना पड़ सकता है, या आपको चेंज भी करवा सकते हैं। तो ये सब डिपेंड करता है, बट यूज़ कर रहे हो तो कंप्लीटली यूज़ करना, clindamycin का यही वर्क रहता है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। अगर हेल्पफुल रही तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। बाकी इंस्टा फॉलो कर लेना, कोई queries रहती है तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।